Hello everyone, my name is AISHWARYA MISHRA. Welcome back to my YouTube channel Radiation Technology. हमारा जो इससे प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने किलो वोल्टेज एक्सरे मशीन्स के बारे में पढ़ा था जो कि radiation therapy के लिए यूजफुल होती है। बट हमने देखा था कि किलो वोल्टेज एक्सरे मशीन वो एक्सरे मशीन्स थी जिनकी जो जो एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्टेज से कम की रेडिएशन दे करके ट्यूमर को ट्रीट कर रही थी, ठीक है। बट इसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं, वो होती है हायर स्किन डोज की बहुत ज़्यादा हमने देखा था प्रीवियस वीडियो में कि किस तरीके से स्किन डोज ज़्यादा देती है। Increased absorb dose in bone, bone के अंदर जो क्योंकि किलो वोल्टेज है तो बोन के अंदर किलो वोल्टेज ज़्यादा एब्जॉर्ब होती है। इंक्रीज स्कैटरिंग, क्योंकि कम रेडिएशन है तो स्कैटरिंग ज़्यादा होती है, यानी सेकेंडरी रेडिएशन ज़्यादा बनती है। इन ऊपर के फैक्टर्स को देखते हुए कि हमने the above factors make the units unsuitable for deep seated tumours, जो कि डीप सीटेड है यानी जो कि स्किन के अंदर तक डीपली प्रेजेंट है, उन ट्यूमर्स को ट्रीट करना was not possible with kilo voltage x-ray machines. तो हमने फिर दूसरी मशीन्स को जिनके जो वोल्टेज है वो एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्टेज से ज़्यादा होगी, उन मशीन्स को यूज़ में लिया। वो मशीन्स कौन सी होती है वो आज आज का वीडियो हमारा उसके ऊपर है। तो ऐसी मशीन्स जो किलो वोल्टेज नहीं है यानी जिनकी जो हायर रेडिएशन है वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्टेज से ज़्यादा की रेडिएशन देगी, उसके अंदर जो पहली मशीन आती है टेली कोबाल्ट THERAPY MACHINE या फिर TELE-THERAPY MACHINE भी इसको बोलते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी मशीन आएगी जैसे कि लीनियर एक्सेलरेटर, वो हम धीरे धीरे आगे के पार्ट्स में पढ़ेंगे। तो जो आज की जो मशीन है वो है TELE-THERAPY MACHINE या फिर tele cobalt therapy machine. To overcome the limitations of kilo voltage machines, radionuclides has been used as a source of gamma rays. कि अब हमें जो एज अ रेडिएशन सोर्स है वो हमें गामा रेज यूज नहीं यूज करनी पड़ रही है। एक्सरेज जो थी वो नहीं अच्छे से ट्रीट कर पा रही है क्योंकि गामा रेज हायर एनर्जी की होती है, तो हमें वो यूज करनी पड़ेगी। और वो कौन देगा? रेडियो न्यूक्लाइड्स। रेडियो न्यूक्लाइड्स क्या करते हैं? गामा रेज इमिट करते हैं टू स्टेबल देयर न्यूक्लियाई, इसलिए अब हमें रेडियो न्यूक्लाइड्स को यूज करना पड़ेगा। रेडियो न्यूक्लाइड्स कौन कौन से यूज करते हैं वो हम आगे देखेंगे। इसके अलावा जो होगा कि द मेन कंपाउंड, अब ये जो TELE-THERAPY MACHINE है इसके मेन कंपोनेंट्स कौन कौन से हो सकते हैं? रेडियो एक्टिव सोर्स के कौन सा सोर्स हम यूज कर रहे हैं, सोर्स हाउसिंग या फिर मेन फ्रेम जिसको बोलते हैं, इसके अंदर कॉलीमीटर, सोर्स मूवमेंट मैकेनिज्म वो सारी आ जाएगी, gantry, stand, treatment couch, control console, इन सभी चीज़ों को हम वन बाय वन इस जो टॉपिक है उसके अंदर स्टे करेंगे, स्टडी करेंगे। अब जो सबसे पहला हमारा होगा वो है रेडियो एक्टिव सोर्स कि हम जो ये मशीन्स हैं उसके अंदर रेडियो एक्टिव सोर्स कौन सा यूज़ कर रहे हैं, कहाँ से हमें रेडिएशन मिल रही है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो TELE-THERAPY मशीन्स होती हैं उनकी जो वोल्टेज होती है उनके लिए हमें जो मतलब THERAPY के लिए जो वोल्टेज चाहिए होती है वो वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्टेज से ज़्यादा चाहिए होती है, ठीक है। जो तो ये मेगा वोल्टेज मशीन्स भी कहलाती है। और इसकी ये हमें कौन देगी? गामा रेज। और गामा रेज को इमिट कौन कर रहे हैं? रेडियो न्यूक्लियाइड्स या रेडियो आइसोटोप्स। तो कौन कौन से रेडियो आइसोटोप्स यूज करते हैं? Radium twenty twenty, radium two twenty six, caesium one thirty seven, cobalt sixty. ये हम as a source of gamma rays use कर सकते हैं। But among the other radio isotopes cobalt sixty is the suitable isotope available today for use in teletherapy machine. But अभी भी हम जो सबसे जो बेस्ट जो सूटेबल है वो कोबाल्ट सिक्सटी है। क्यों?
Radium twenty twenty radium two twenty six का जो ड्रॉबैक है, हम ये क्यों यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, वो ये है कि ये एक है ना रेडोन 222 गैस इमिट करता है जो कि जो कि डेंजरस होती है हमारे लिए, जो कि फेटल हो सकती है ह्यूमन बींग्स के लिए। जब रेडियम 226 गामा रेज को इमिट करेगा, साथ में एक और गैस ये निकाले, मतलब गैस को ये इमिट करेगा, वो होता है रेडोन 222, ठीक है। तो इसलिए हम रेडियम ट्वेंटी टू ट्वेंटी सिक्स को यूज़ नहीं करते हैं। इसके अलावा जो सीजियम 137 होता है, इसकी जो स्पेसिफिक एक्टिविटी होती है वो कम होती है, तो जो हमारे को, अ, सीजियम 137 का जो साइज़ है वो हमें बड़ा रखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब छोटा आप, अ, सी-, अ, सोर्स साइज नहीं यूज़ कर सकते हो, बड़ा सोर्स साइज यूज़ करना पड़ेगा टू द सेम एनर्जी। मतलब अगर हम सीजियम 137 कोबाल्ट 60 में कंपेयर करें तो कोबाल्ट 60 के छोटे सोर्स साइज से भी उतना ही काम होगा जितना सीजियम 137 के बड़े सोर्स से होगा। तो cobalt 60 is the suitable one. तो हम जो अब यूज़ करते हैं कौन सा यूज़ करते हैं, कोबाल्ट 60। तो कोबाल्ट 60 सोर्स के बारे में हम पढ़ लेते हैं। The cobalt 60 source is produced by irradiating ordinary stable cobalt 59 with neutrons in a reactor. एक रिएक्टर के अंदर हमने कोबाल्ट 59 को न्यूट्रॉन से बम्बार्डमेंट किया, ठीक है, तो ये कोबाल्ट 60 बना और गामा रेडिएशन को इसने इमिट किया, ठीक है। दिस इज द रिएक्शन। ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये याद रखनी है, ये एज अ कॉम्पिटिशन एग्जाम में भी आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी। आ, आपसे डायरेक्टली पूछ ली जाती है कि न्यूक्लियर रिएक्शन बताइए जो कि TELE-THERAPY MACHINE में यूजफुल है, वो ये है। कोबाल्ट 59 को न्यूक्ली-, न्यूट्रॉन दिया और कोबाल्ट 60 में कन्वर्ट किया, जिसके साथ साथ इसमें गामा एनर्जी भी इमिट हुई। The cobalt 60 source is usually in the form of a solid cylinder. Disc are contained inside a stainless steel capsule and sealed by welding. मतलब इस, ये एक जो होता है सिलेंड्रिकल शेप में होता है जो कोबाल्ट 60 सोर्स होता है, और इसको वेल्डिंग भी अच्छे से की जाती है। इसकी स्टेनलेस स्टील कैप्सूल, इसकी उसको मतलब खुद सिलेंड्रिकल शेप में होगा और इसमें जो वापस इसको स्टील, अ, स्टील के कैप्सूल में रखा जाएगा और अच्छे से वेल्डिंग की जाएगी ताकि कंटामिनेशन या फिर लीकेज ना हो सके। अब क्या है, cobalt 60 source is the most suitable for external beam therapy. क्यों? क्योंकि इसकी हायर स्पेसिफिक एक्टिविटी होती है, जिसके स्पेसिफिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। स्पेसिफिक एक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि एक छोटे से अमाउंट के सोर्स में काफ़ी ज़्यादा रेडिएशन आपको मिल रही है। इसके अलावा greater radiation output per curie, ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि एक क्यूरी के अंदर ज़्यादा आपको रेडिएशन का आउटपुट मिल रहा है। इसके अलावा higher energy photon, higher average photon energy मिल रही है, कितनी, one point two five, one point two five mega electron volt तक की एनर्जी को ये दे सकते हैं। ये एवरेज है, ठीक है, ये 1.25 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एवरेज है, ठीक है। तो कोबाल्ट 60 सोर्स इसलिए मोस्ट सूटेबल होता है। इसके अलावा इसकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है जो हमें याद रखनी है। First of all it is atomic number is 27, 27 atomic number होगा, मास नंबर 60, हाफ लाइफ कितनी होती है 5.26 years. This is the most important thing to remember.
ये कंपटीशन एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, बहुत पूछा जाता है, ये बहुत ज़्यादा कंपटीशन एग्जाम्स में पूछा जाता है। Half life of cobalt, what is half life of cobalt, 5.26 years, ठीक है। गामा रेज कौन कौन सी इमिट कर सकता है, 1.17 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट और 1.33 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की एनर्जीज को ये इमिट कर सकता है। बट जो एवरेज होती है होती है 1.25 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्टेज। और इसकी डॉटर यानी बीटा डी के अगर हम इसमें से करते हैं तो इसका जो डॉटर प्रोडक्ट होता है वो निकल 60 होता है। ये भी पूछा जाता है एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। तो this is about cobalt 60 source. Cobalt 60 source क्यों यूज कर रहे हैं, क्या इसकी प्रॉपर्टीज हो सकती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्योंकि एक 5 नंबर का क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि क्यों कोबाल्ट सोर्स को, कोबाल्ट 60 सोर्स की प्रॉपर्टीज बताइए और क्यों इसको यूज किया जा रहा है और अदर रेडियो आइसोटोप्स की कंपेरिजन में ये सूटेबल क्यों है, ये बताइए। तो आप 5 नंबर में इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब जो मेन फ्रेम, सेकंड इसका जो कंपोनेंट है TELE-THERAPY MACHINE का, वो आता है मेन फ्रेम। मेन फ्रेम क्या होता है? Main frame is the basic structure of the unit, ठीक है, यूनिट की बेसिक स्ट्रक्चर है। It is fixed in the floor. Main frame का मतलब है, मेन फ्रेम का मतलब कहा जा रहा है कि जो फ्लोर पे फिक्स्ड है, ठीक है। तो ये इस तरीके का होता है, नीचे से यूँ और ऊपर से इस तरीके का, इसे हम कहा जाता है मेन फ्रेम, ठीक है। अब क्या होता है, it has all the electrical and electronic circuits, जो कि पीछे से इसके यहाँ पे लगे हुए होते हैं, electrical and electronic circuits. It also provide a circular scale to indicate the position of the gantry during rotation. यहाँ नीचे सर्कुलर स्केल लगाई जाती है जो कि इस गैंट्री की पोजीशन को बताता है। ये जो है ऊपर वाली जो है गैंट्री है, यहाँ पे सर्कुलर, अ, स्केल को लगाया जाता है, तो अपन को पता चल जाता है कि कितना ये एंगल घूम रहा है, ठीक है। कुछ मशीन में नीचे होता है, कुछ मशीन में यहाँ ऊपर लगा हुआ होता है, तो अपने को पता चल जाता है कि कितनी, कितना एंगल ले रही है गैंट्री, ठीक है। तो ये मेन फ्रेम होता है जो कि, अ, उस पे फ्लोर पे फिक्स्ड होता है ये, ठीक है। अब हमने देखा गैंट्री। पहली बात तो मैं आपको बता दूँ गैंट्री क्या होती है। Gantry, the gantry is attach to the stand. अब जो स्टैंड होता है, मैंने आपको उसमें दिखाया कि इस टाइप से गैंट्री होती है, ये नीचे बीम स्टॉपर होगा, ठीक है। ये गैंट्री होती है, यानी ये जो पूरा जो पार्ट है सी आर्म जैसा आपको दिख रहा है, ये रोटेट होगा, इस तरीके से घूमता है काउच के सराउंडिंग्स। यहाँ पे काउच होता है, यहाँ पे पेशेंट को लेटा जाता है, इस काउच के सराउंडिंग ये घूमता है, ठीक है। इस, uh, gantry is attach to the stand, it is capable of rotating through 360 degree about the isocentre. मतलब कि ये दोनों एक आइसोसेंटर के अराउंड 360 डिग्री ये घूमता है, आइसोसेंटर के 360 डिग्री पूरे एक मतलब काउच है उसके पूरे 360 डिग्री पर घूम सकता है। The gantry has two arms, दो आर्म बोल दिया, एक ये आर्म हो गई, एक ये आर्म हो गई, दो आर्म होती है गैंट्री की। एक के अंदर सोर्स हेड होता है और एक जो होता है बीम स्टॉपर होता है, ठीक है। इसके अंदर सोर्स हेड होगा, इसके अंदर सोर्स प्रेजेंट होगा और ये होगा बीम स्टॉपर, ठीक है।
Beam stopper acts as counterweight and also absorb the exit radiation. जो सेकेंडरी रेडिएशन जो होती है, जो वेस्ट होती है, जो यहाँ पे पेशेंट के बाद में जो आती है नीचे के साइड में, उनको ये एब्जॉर्ब कर लेता है। इसके अलावा जो है सोर्स हेड क्या होता है, ऊपर जो सोर्स हेड होता है इसमें क्या क्या होता है, इसके अंदर source drawer with source, source होता है, सोर्स ड्रॉर के साथ सोर्स, सोर्स ड्रॉर क्या आपको अगले उसमें पता चलेगा। हेड शील्डिंग, सोर्स हेड को शील्ड करने वाला हेड शील्डिंग होता है। कॉलीमेटर असेंबली होती है, कॉलीमेटर होता है। सोर्स पोजीशन इंडिकेशन यानी जो लेजर लाइट वगैरह होती है, ऑडियाई होता है, वो सब कुछ इसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये होती है गैंट्री, ठीक है। दो भागों, दो आर्म होती है इसकी, इधर सोर्स होता है और इधर बीम स्टॉपर होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि गैंट्री किस टाइप से वर्क करती है, इसके अंदर सोर्स कौन कौन सा होता है, हेड शील्डिंग क्या होती है, मतलब बाकी के कंपोनेंट्स अपन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। और आपको एक प्रॉपर डायग्राम के साथ में मैं आपको समझा दूंगी कि कहाँ से आपको गैंट्री दिख रही है और कहाँ से ये बीम स्टॉपर वगैरह ये सब चीज़ें आएंगी। तो आप इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके या फिर मुझे INSTAGRAM पे डीएम करके डायरेक्टली पूछ सकते हैं। इसके नेक्स्ट वीडियो का और इसका नेक्स्ट पार्ट जो आपको जल्दी ही मिलेगा। Thank you for watching. Thank you for, uh, liking my videos and please subscribe the channel also. Thank you so much.